रुक करते हैं अगली बड़ी खबर की ओर जो प्याज से है बता दे देश में इन दिनों प्याज एक बार फिर सुर्ख्यों में हैं हाला कि इस बार कारण पिछले कारणों से अलग है दरसल प्याज इन दिनों अपनी दुर्दर्शता को लेकर चर्चा में बना हुआ है सिदेश के प्रमुख प्याज उत्पादक राज्य महराश्टर के किसान परशान है महराज़ के किसान साल में दो बार प्याज का उत्पादन करते हैं लेकिन इस सीजन में प्याज के अधिक उत्पादन का असर किसानों पर पड़ा है इस्तिती ये है कि प्रदेश के किसानों को प्याज का उचित मूल नहीं मिल पा रहा है और लागत निकालने की चुनोती किसानों के सामने बनी हुई है ऐसे में किसान प्याज का नियूत्नम समर्थन मूल यानि MSP घोशित करने की मांग कर रहे हैं वहीं प्याज की लगतार गिर्ती कीमतों के खिलाब किसानों ने प्रदशन भी किया है इस बीज प्याज की कम कीमतों का मामला सियासत में गर्म होता दिख रहा है और प्याज उत्पादक किसानों को रहत देने के लिए 5 रुपे प्रती किलो देने की मांग की जा रहे है। इसके साथ ही उन्होंने प्याज उत्पादक किसानों को रहत देने के लिए अन्य फॉर्मूले पर भी विचार करने को का है जिसके तहत उन्होंने फशल रिंड परिवहन सबसीरी समेथ अन्य विकल्पों पर विचार करने को कहा है। वही भाजपा नेता और महराज विधासमवा परिशत के सदस से ने प्याज किसानों को राजसरकार से रहत नहीं मिलने पर आंदोलन की चेतावनी दी है। इसके लिए उन्होंने राजसरकार को आठ दिन का अल्टीमेटम दिया है। इतना ही नहीं माराश में सीजन में प्याज का बुरा हाल है। आलंग ये है कि प्रदेश में एक बार फिर प्याज 50 पैसे प्रति किलो बेख रहा है। जानकारी के मुताबिक नासिक के नंदगाव में किसानों को प्याज 50 रुपे प्रती किलो के भाव से बेशना पड़ रहा है वहीं प्रदेश की कई अन्य मंडियों में प्याज का भाव 50 पैसे से 3 रुपे किलो तक चल रहा है तो ये थी बड़ी खबरे लेकिन और बड़ी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए मार्केट टाइम्स टीवी के साथ मुझे दीजे जाजत नमस्कार